Mahashivratri 2021 colon Mahashivratri पर शिव पूजा से इन दोषों से मिल सकती है मुक्ति। हिंदू पंचांग के अनुसार शिवरात्रि के दिन बेहद खास माना जाता है। इस दिन भक्त Bholenath की पूजा और व्रत करते हैं। हर साल ये पर्व Phalgun माह में Krishna Paksha Chaturdashi Tithi को मनाया जाता है। इस बार Mahashivaratri पर शिव योग के साथ धनिष्ठा नक्षत्र होगा और चंद्रमा मकर राशि में रहेंगे। Mahashivaratri पर्व में रात्रि की प्रधानता रहती है। इस कारण 11 मार्च को Mahashivaratri पर्व मनाना शास्त्र सम्मत होगा। इस दिन सुबह शून्य नौ बजकर बाईस मिनट तक महान कल्याणकारी शिवयोग रहेगा भी। उसके बाद सभी कार्यों में सिद्धि दिलाने वाला Siddha Yoga आरंभ हो जाएगा। Chaturdashi Tithi की शुरुआत 11 मार्च को दोपहर दो बजकर उनतालीस मिनट से शुरू होकर अगले दिन 12 मार्च को दोपहर तीन बजे बजकर कर दो मिनट तक रहेगी। Mahashivaratri का निश्चित काल 11 मार्च को रात बारह बजकर छह मिनट से बारह बजकर पचपन मिनट तक रहेगा। Shiv Puran के अनुसार Phalgun मास की कृष्ण पक्ष की Chaturdashi को Mahashivaratri कहा जाता है। दरअसल Mahashivaratri शिव और शक्ति के मिलन की रात का पर्व है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार Shivaratri की रात आध्यात्मिक शक्तियां जागृत होती हैं। Mahashivaratri के दिन शुभ काल के दौरान ही महादेव और पार्वती की पूजा की जानी चाहिए, तभी इसका फल मिलता है। इस दिन का प्रत्येक घड़ी पहर परम शुभ रहता है। कुंवारी कन्याओं को इस दिन व्रत करने से मनोनुकूल पति की प्राप्ति होती है और विवाहित स्त्रियों का वैधव्य दोष भी नष्ट हो जाता है। शिव पूजा से निम्न दोषों से मिल सकती है मुक्ति। Mahashivaratri में शिवलिंग की पूजा करने से जन्म कुंडली के नवग्रह दोष तो शांत होते हैं। विशेष करके चंद्रजनित दोष जैसे मानसिक अशांति, मां के सुख और स्वास्थ्य में कमी, मित्रों से संबंध, मकान वाहन के सुख में विलंब, हृदय रोग, नेत्र विकार, चर्म कुष्ठ रोग, नजला जुकाम, श्वास रोग, कफ निमोनिया संबंधी रोगों से मुक्ति मिलती है और समाज में मान प्रतिष्ठा बढ़ती है। शिवलिंग पर बेलपत्र चढ़ाने से व्यापार में उन्नति और सामाजिक प्रतिष्ठा बढ़ती है। कुंडली विश्लेषक अनीश व्यास ने बताया कि भांग अर्पण से घर की अशांति, प्रेत बाधा तथा चिंता दूर होती है। मंदार पुष्प से नेत्र और हृदय विकार दूर रहते हैं। शिवलिंग पर धतूर के पुष्प फल चढ़ाने से दवाओं के रिएक्शन तथा विषैले जीवों से खतरा समाप्त हो जाता है। शमी पत्र चढ़ाने से शनि की साढ़े साती, मारकेश तथा अशुभ ग्रह गोचर से हानि नहीं होती। Sadbhawna Paati News.
Powered by Arthros Clinic, a dedicated center for arthroscopy and sports injuries.